Welcome to my channel fun foods with Kusum. Hi foodies, कैसे हैं आप सब लोग? तो चलिए आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो आप लोगों के द्वारा बहुत ज़्यादा रिक्वेस्टेड थी और बहुत टाइम से थी। देखिए, वैसे तो मैं वेजिटेरियन हूँ, लेकिन आप लोगों के रिक्वेस्ट के आधार पे आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ tandoori chicken की रेसिपी। इसको बनाएंगे हम microwave में, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही जूसी, बहुत ही टेस्टी। आप मार्केट वाला जो tandoori chicken खाते हैं ना, वो भूल जाएंगे अगर आप इस तरीके से बनाएंगे जैसे कि मैं बताऊंगी वीडियो में। बहुत सारे tips शेयर करने जा रही हूँ, वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा। अगर आपने वीडियो स्किप करके देखा तो आपको दिक्कत आने वाली है, क्योंकि इसको हम microwave में बना रहे हैं। तो microwave की जितनी भी रेसिपीज़ होती हैं या hacks होते हैं उनको आपको प्रॉपर देखना ही होता है, क्योंकि microwave को ऑपरेट करने का अलग-अलग तरीका होता है और अलग-अलग इसके फंक्शंस होते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। तो चलिए फिर मेरे साथ शुरू करते हैं इस वीडियो को। अगर आपको वीडियो अच्छी लगेगी तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर करिएगा, और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को SUBSCRIBE करने के साथ-साथ बगल में जो घंटी है उसे प्रेस करके ऑल ज़रूर कर दीजिए, ताकि मेरी आने वाली इसी तरीके की वीडियोस आपको मिलती रहे। tandoori chicken बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर chicken लेंगे, इसे हम अच्छे से धो लेंगे, साफ़ कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने 400 ग्राम chicken लिया है। यहाँ पर मैंने चार लेग पीस लिए हैं और दो मैंने छोटे पीस लिए हैं। ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पर सारे ही लेग पीस लें, आपकी मर्जी है। अगर लेग पीस नहीं लेने हैं तो आप इस तरीके के छोटे-छोटे chicken पीस से भी आसानी से tandoori chicken बना सकते हैं। अब सबसे पहले हमें इन पे कट लगाना है। देखिए कट बहुत ज़रूरी है। इसके दो कारण हैं, एक तो chicken जो है बहुत जल्दी गल जाता है और दूसरा जो हम इस पे अभी मसाला लगाएंगे वो अंदर तक चला जाता है, बहुत ही जूसी बनता है tandoori chicken. तो देखिए इस तरीके से आपको अच्छे से जो है chicken पे कट लगा देने हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे जो है पीसेस पे कट लगा दिए हैं। बस ये देखिए इस तरीके से पहले हम chicken को तैयार कर लेंगे। अब सबसे पहले हमें यहाँ पर chicken को मैरिनेट करना है, तो उसके लिए हम लेंगे यहाँ पर दही। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैं थिक दही ले रही हूँ, आप हंग कर्ड भी ले सकते हैं। देखिए दही थिक ही होनी चाहिए। आप दही को जाली में रख दीजिए और इसका पानी पूरा निकल जाने दीजिए आधे घंटे के लिए। तो इस तरीके का थिक दही होना चाहिए। यहाँ पर मैंने चार चम्मच दही इस्तेमाल किए हैं। अब देखिए दही को बाइंड करने के लिए आप यहाँ पर दो चम्मच बेसन डालेंगे। पर अब हम जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालेंगे। इसके बाद एक छोटी चम्मच मैंने इसमें नमक डाला है। फिर डालेंगे आधी छोटी चम्मच इसमें हल्दी और एक छोटी चम्मच डालेंगे इसमें धनिया पाउडर। और इसमें मैं डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर।
और उसके बाद डालेंगे हम इसमें कसूरी मेथी। और उसके बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ ये चाट मसाला। तो ये एक छोटी चम्मच चाट मसाला है और इसमें एक बड़ी चम्मच डालेंगे हम कश्मीरी लाल मिर्च। ये केवल हम कलर के लिए डाल रहे हैं और थोड़ा सा इसमें तीखापन भी आएगा। और अब इसमें मैंने तंदूरी मसाला डाला है, अगर नहीं है तो आप chicken मसाला ऐड कर लीजिए। chicken मसाला तो हर किसी के पास होता है जो chicken खाते हैं। अब इसमें मैं तंदूरी फूड कलर डाल रही हूँ, चुटकी भर नहीं है तो रेड फूड कलर डाल दीजिए और नहीं है तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। और इसमें एक से डेढ़ चम्मच डालेंगे तेल। और अब हम हाथों से अच्छे से इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे ताकि सारे मसाले, दही, बेसन आपस में अच्छे से मिल जाए। अब हमने जो chicken पीस यहाँ पर तैयार किए थे इनको हमें ऐड कर लेना है मसाले के अंदर। और एक बात आपको ध्यान रखनी है, देखिए बहुत अच्छे से आपको ये मसाला लगाना है chicken के ऊपर। देखिए जितना अच्छे से chicken को कोट करेंगे मसाले से उतना अच्छे से मसाला जो है chicken के अंदर जाएगा और हमारा जो है tandoori chicken उतना जूसी और फ्लेवरफुल होगा। सारे फ्लेवर जाने चाहिए इसके अंदर। तो इसके लिए मसाला जो है हमें chicken के ऊपर बहुत अच्छे से लगाना है। ये देखिए इस तरीके से। यहाँ पर देखिए एक चम्मच मैंने नींबू का जूस भी डाला था, मैं भूल गई थी बताना। और बस ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से हमें तैयार कर लेना है chicken को मैरिनेट करके। अब देखिए मैरिनेट करने के बाद हमें chicken को रेस्ट देना है ताकि जो सारे फ्लेवर्स हैं वो chicken के अंदर आ जाए। मेरे पास यहाँ पर टाइम कम है तो मैं केवल एक घंटे का टाइम दे रही हूँ। अगर आपके पास टाइम है तो कम से कम आप चार से पाँच घंटे ज़रूर दीजिएगा, स्पेशली chicken को मैरिनेट करने के लिए। बस ये देखिए एक घंटे के बाद मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पर chicken जो है बहुत अच्छे से सेट हो गया है। आपको रखना ये फ्रिज में है, इस बात का भी आप ध्यान रखिएगा। और बस अब हम तैयारी करते हैं आगे की। अब हमें लेना है यहाँ पर माइक्रोसेफ तवा। इसका क्या यूज़ होगा मैं आगे बताऊंगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये तवा ले लिया है और इसके ऊपर रखेंगे हम हाई रैक। हाई रैक का यूज़ करेंगे, इस तरीके से आप फिक्स कर लीजिए। तो जो हमने यहाँ पर chicken तैयार करके रखा था मैरिनेट करके, बस फटाफट से हम इस तरीके से रैक के ऊपर लगा देंगे। थोड़ा सा हमें गैप रखना है। देखिए दो काम है यहाँ पर, एक तो आपको नीचे ट्रे रखनी है, दूसरा आप इसमें हाई रैक का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि गड़बड़ यहीं हो जाती है जहाँ पर रैक का पता ही नहीं चलता है कि कौन से रैक में हमें tandoori chicken बनाना है। बस जो मसाला बचा है आप इस तरीके से अच्छे से लगा लीजिए। ये रेसिपी जो है वो बहुत ही आसान है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा झंझट नहीं होता है। बस थोड़े से हमें tips का ध्यान रखना होता है और वीडियो हमें बहुत अच्छे से देखनी होती है, क्योंकि इस तरीके की वीडियो अगर स्किप की जाए तो फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाती है, क्योंकि बीच-बीच में मैं बहुत काम के tips देती हूँ जो आपके हमेशा स्किप हो जाते होंगे और बाद में आपको जो है रेसिपी बनाने में प्रॉब्लम होती है। तो बस ये देखिए रैक हो गया हमारा यहाँ पर तैयार chicken से और अब फटाफट से हम इसे अंदर रख देते हैं microwave के। तो अब मैं आपको यहाँ पर बताती हूँ कि हमने ट्रे का इस्तेमाल क्यों किया था। देखिए जब chicken यहाँ पर हमारा कुक होगा तो जो हमने मैरिनेट का मसाला तैयार किया था वो नीचे टपकेगा, इससे आपका microwave गंदा हो जाएगा। तो उसको बचाने के लिए आपको इस तरीके से नीचे से प्लेट या फिर माइक्रोसेफ तवा लेना है, जो माइक्रोसेफ हो वो लेना है। अब यहाँ पर स्टेप बहुत ध्यान से देखिएगा, हमें combi mode पे यहाँ पर tandoori chicken बनाना है तो grill mode प्रेस करना है। उसके बाद हम एक बार और प्रेस करेंगे तो कन्वेक्शन प्लस ग्रिल आएगा और उसके बाद एक बार हम उसी बटन को और प्रेस करेंगे तो ग्रिल प्लस माइक्रो आएगा और ग्रिल प्लस माइक्रो पे हमें यहाँ पर अपनी tandoori chicken की रेसिपी को तैयार करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर पावर सेट करनी है, तो आपके microwave की सबसे हाईएस्ट पावर जो होगी वो आपको सेट करनी है। जैसे कि मेरी 360 सबसे हाईएस्ट पावर है, वो सेट करना है और उसके बाद इस पर टाइम सेट करना है 20 मिनट का, और 20 मिनट के अंदर जो है ये आराम से बन जाएगा। अब आपको लग रहा होगा कि जिसके पास combi mode नहीं है वो क्या करे, तो देखिए अगर आपके पास combi mode नहीं है तो उसके लिए मैं आगे बताने जा रही हूँ कि आप किस तरीके से convection mode में भी इसको बना सकते हो और तंदूरी ऑप्शन में भी बना सकते हो। इस रेसिपी को तीन ऑप्शन में बनाया जाता है, लेकिन अभी मैं आपको convection mode बता रही हूँ क्योंकि convection mode सभी के microwave में होता है। तो आप क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले आप convection mode सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद आप यहाँ पर टेम्परेचर सेट करेंगे, सबसे हाईएस्ट टेम्परेचर आप लेंगे तो 230 मेरा सबसे हाईएस्ट टेम्परेचर है। उसके बाद आप यहाँ पर 8 मिनट अपने microwave को प्री हीट करेंगे, जैसे हम करते हैं केक के लिए। जब ये प्री हीट हो जाए आपका microwave तो उसके बाद देखिए आपको सेम प्रोसेस से chicken को तैयार करके और वापस microwave के अंदर डालना है। फिर सबसे हाईएस्ट आपको टेम्परेचर लेना है जो होगा आपके microwave का, और उसके बाद आपको यहाँ पर 20 मिनट का टाइम लगाना है। बाकी का प्रोसेस सेम होगा जो अभी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। बस आपको यही ध्यान रखना है, जैसे 20 मिनट पूरे हो जाएंगे उसके बाद आपको इसको ग्रिल करना है। आगे मैं ग्रिल कर रही हूँ इसको, जिस तरीके से मैं ग्रिल कर रही हूँ सेम ग्रिलिंग का तरीका वही है, चाहे आप कन्वेक्शन में बनाएं, तंदूर में बनाएं या फिर आप इसको कॉम्बी में बनाएं। तो ये स्टेप आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा। वापस आ जाते हैं हम यहाँ पर रेसिपी पे। तो देखिए यहाँ पर हम combi mode पे बना रहे हैं रेसिपी को, ग्रिल प्लस माइक्रो। और माइक्रो का काम होता है chicken को पकाना, क्योंकि chicken पहले से पका हुआ नहीं है। अगर हम यहाँ पर combi mode पे ग्रिल के साथ माइक्रो नहीं यूज़ करेंगे तो ये गलेगा नहीं। तो बस ये देखिए यहाँ पर 15 मिनट तो पूरे हो चुके हैं, 5 मिनट रह गए हैं। हम इस तरीके से देखिए निकालेंगे ट्रे थोड़ा सा बाहर, और मैं आपको दिखाती हुई देखिए ऊपर की साइड से जो है बहुत अच्छे से chicken हमारा पक गया है। वैसे तो दोनों ही साइड से पक गया है, लेकिन अभी थोड़ा नीचे से जो इसका मसाला है वो कच्चा है। तो हम इस तरीके से टर्न कर लेंगे chicken को।
और वापस फिर देखिए हम सेम प्रोसेस करेंगे, वापस रखेंगे ट्रे microwave में। तो टोटल टाइम यहाँ पर हमारा 20 मिनट का लगने वाला है। देखिए बहुत ही सिंपल मेथड है और आगे मैं chicken से रिलेटेड आप लोगों के साथ और भी रेसिपी शेयर करूँगी। तो जैसे ही टाइम पूरा होगा 20 मिनट का और हम यहाँ पर रैक को बाहर निकालेंगे, अब हमें इसे ग्रिल करना है। तो अब मैं आपको यहाँ पर ये दिखाती हूँ chicken को, चारों तरफ से chicken हमारा बहुत अच्छे से पक चुका है। अब हम करेंगे इस पर थोड़ा सा ऑयलिंग। देखिए ऑयल हम हल्का हल्का लगाएंगे, ये मान के चलिए कि हमें केवल यहाँ पर आधे चम्मच से भी कम तेल का यूज़ करना है। बस इस तरीके से ब्रश से अच्छे से इस पर अप्लाई कर दीजिए, दोनों साइड से, ऊपर से नीचे से, क्योंकि हमें इसे अभी ग्रिल करना है। देखिए अगर आपने tandoori chicken खाया होगा, थोड़ा सा जो है वो क्रिस्प होता है, तो क्रिस्प होने के लिए हमें इसे ग्रिल करना होगा। अब प्रॉपर पूरा हम ग्रिल करेंगे। तो बस इस तरीके से ये देखिए यहाँ पर मैंने तेल लगा दिया है और अब हम इसे वापस ले चलते हैं microwave के अंदर। तो बस सेम प्रोसेस है, रखिए आप यहाँ पर रैक को अंदर और अब grill mode आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और पहली बार में आप यहाँ पर पाँच मिनट का टाइम लगाएंगे। देखिए टाइम थोड़ा बहुत ऊपर नीचे जा सकता है, तो पाँच मिनट से ज़्यादा मत लगाइएगा। एक साइड देखिए पाँच मिनट पूरे हो जाएंगे तो आपको इस तरीके से टर्न करना है chicken को। और एक साइड से तो ये अच्छे से क्रिस्प हो गए, अब दूसरी साइड से हम क्रिस्प करते हैं तो तब हम केवल तीन मिनट का टाइम लगाएंगे। grill mode ही हमें यूज़ करना है देखिए इस प्रोसेस में। और बस निकाल लेंगे हम यहाँ पर chicken को बाहर। और अब मैं आपको दिखाती हूँ दोनों तरफ से जो है chicken बहुत अच्छे से ग्रिल हुआ है, बहुत अच्छे से हमारा यहाँ पर tandoori chicken बनके तैयार हुआ है। tandoori chicken बहुत सारे ऑप्शन में बनाया जाता है, कन्वेक्शन मैंने आपको बताया, तंदूरी ऑप्शन में बनाया जाता है, कन्वेक्शन प्लस ग्रिल में और ग्रिल प्लस कन्वेक्शन में बनाया जाता है। chicken हमारा बहुत ही जूसी बनके तैयार हुआ है, बहुत कम तेल, तेल केवल हमने यहाँ पर डेढ़ चम्मच इस्तेमाल किया। तो बस इस तरीके से आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही ज़्यादा आपकी तरफ से ये रिक्वेस्टेड थी, तो मैंने सोचा क्यों ना फिर chicken की ऐसी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर की जाए जो आप सभी को बहुत पसंद आए। इससे पहले मैंने आप लोगों के साथ chicken से रिलेटेड recipe chicken पर्दा बिरयानी शेयर की थी, वो भी आप लोगों ने बहुत पसंद किया। और अब मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरीके से अंदर से खोल के बहुत ही अच्छे से ये देखिए हमारा chicken गला भी है। आपको मैं दिखाती हूँ, ये देखिए कितना जूसी है अंदर से, ड्राई बिल्कुल भी नहीं है। देखिए tandoori chicken की यही एक बात होती है कि वो जूसी होना चाहिए, अगर वो जूसी नहीं होगा तो फिर वो ड्राई हो जाएगा और ड्राई खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं रहता है। तो आप इस तरीके से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा।
और उसके बाद मुझे अपने फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप मेरी रेसिपी को लाइक और शेयर करिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करिएगा और बगल में जो घंटी है उसे प्रेस करके ऑल ज़रूर करना है ताकि इसी तरीके की रेसिपीज़ और वीडियो hacks आपको मिलते रहें। और कमेंट्स ज़रूर करिएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तब तक अपना बहुत ध्यान रखिएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।